हलो फ्रेंज वेलकम टू चाहत करेशन नीटिंग के नए डिजाइन सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए आज में आपको यह डिजाइन बनाना सिखाऊंगी यह टू रोस का डिजाइन है और इसके लिए हम नाइन के मल्टिपल में फंदे लेंगे और थ्री फंदे हम extra रखेंगे फर्स्ट रो इसमें हम फिर्स्ट तीन फंदे जो हैं यह सीधे बनाएंगे 1 टू तू थ्री तीन फंदे सीधे बनाने के बांद यहां से हम एक फंदा ऐसी उतार लेंगे नेक्स्ट हम एक फंदा सीधा बनाएंगे अब जो फंदा हमने ऐसे इस लिप किया था उसे हम इस नीडल पे लेंगे और इस फंदे को यहां से ऐसे उतार देंगे यहां से हम इस फंदे को बापेस इस नीडल पे लेंगे और इसे हम सीधा बनाएंगे next हम फिर से ऐसे ही करेंगे एक फंदा ऐसे slip किया अगला फंदा हम सीधा बना लेंगे अब slip किये हूँ फंदे को हम इस needle पे लेंगे और दूसरे फंदे को हम back side पे उतार देंगे ऐसे इस फंदे को हम back side से उठाएंगे और इस फंदे को सीधा बना लेंगे फिर से ऐसी करेंगे एक फंदा ऐसी उतारा एक फंदा सीधा अब सिलिप किया हो फंदा इस नीड़ पर लेंगे और इसे हम सीधा बनाएंगे नेक्स्ट तीन फंदे हम सीधा बनाएंगे यहां से एक फंदा स्लिप करेंगे अब इसे हम ऐसे बैक सैड में उतार देंगे और यहां से लेंगे और इस फंदे को सीधा बनाएंगे फिर से एक फंदा स्लिप कर देंगे एक फंदा सीधा slip किया हो फंदा हम अपनी left side की needle पे लेंगे और इस फंदे को हम back side से अपनी right side की needle पे लेंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे एक फंदा ऐसे उतारा एक फंदा सीधा अब इस फंदे को ऐसे लेंगे और यहां से हम इसे सीधा बना देंगे ऐसी हम इसे और रिपीट करेंगे 3 फंदे सीधे अब यहां से 1 फंदा सिलिप करेंगे सिलिप किया हुआ फंदा हम लेप्ट साईड की नीजल पे लेंगे और दूसरा फंदा हम राइट साइड की नीडल पे लेंगे और इस फंदे को सीधा बनाएंगे फिर से एक फंदा स्लिप करेंगे एक फंदा सीधा स्लिप किया हो फंदा हम इस नीडल पे लेंगे और यह बैक साइड पे उतारा हुआ फंदा हम राइट साइड की नीडल पे लेंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे एक फंदा स्लिप करेंगे एक फंदा सीधा और इस फंदे को हम यहां से सीधा बनाएंगे लास्ट के तीन फंदे हम सीधा बना लेंगे सेकिंड रो तीन फंदे सीधे बनाएंगे वन टू थ्री धागा आगे करेंगे अब यहां से एक फंदा स्लिप करेंगे एक फंदा हम उल्टा बना लेंगे ऐसे अब यह स्लिप किया हो फंदा हम हम बैक साइड से लेंगे और इस फंदे को ऐसे फ्रंट साइड की तरफ हम उतार देंगे अब राइट साइड की नीडल से हम इस फंदे को यहां से वापेस इस नीडल पर लेंगे और यहां से हम इस फंदे को उल्टा बनाएंगे नेक्स्ट हम फिर इसे ही रिपीट करेंगे एक फंदा ऐसे उतारा एक फंदा उल्टा बनाएंगे अब यह स्लिप किया हूँ फंदा हम लेप्ट साइड की नीडल में बैक साइड से लेंगे और इन दोनों फंदों को ऐसे निकाल देंगे अब यह उतारा हुआ फंदा हम राइट साइड की नीडल पर लेंगे और एक फंदा हम उल्टा बना लेंगे एक फंदा ऐसी उतारा, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, अब इसे हम बैक साइड से इस नीडल पर लेंगे, और उल्टा बना देंगे, धागा पीछे तीन फंदे सीध हैं, एक फंदा ऐसी उतारा, एक फंदा उल्टा, इसे हम लेफ्ट साइड की नीडल पर लेंगे, और उतारे हुए फंदे को हम राइट साइड की नीडल पर लेंगे, और एक फंदा उल्टा बना देंगे, ऐसी हम इस पूरी रोग को कम्लीट करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर से एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा उल्टा बना लेंगे, इसे हम बैक साइड से लेफ्ट साइड की नीडल पे लेंगे, और इस फंदे को हम राइट साइड की नीडल पे लेंगे, और एक फंदा उल्टा बनाएंगे, तीन फंदे सीध हैं, एक फंदा स्लिप करेंगे एक फंदा उल्टा और इस फंदे को उल्टा बनाएंगे फिर से एक फंदा स्लिप करेंगे एक फंदा उल्टा बना लेंगे slip की हुए हो फंदे को left side की नीडल पे लेंगे और यहां से उतारे हुए फंदे को हम right side की नीडल पे लेंगे और एक फंदा उल्टा एक फंदा ऐसे उतार लेंगे एक फंदा उल्टा यहां से हम इस फंदे को इस नीडल पे लेंगे और ये फ्रंट साइड की तरफ उत आ रहा हुआ फंदा इसे हम राइट साइड की नीडल पर लेंगे और एक फंदा उल्टा बना लेंगे तीन फंदे सीध है सेकिंड रो कंप्लीट करने के बाद हमारे ये डिजाइन कंप्लीट हो चुका है इसके बाद हम इनी टू रोज को आगे आगे रपीट करेंगे और ये हमारे डिजाइन जो है ये बनता जाएगा थैंक यू